Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, in today's video we are going to know about types of fall arrester. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Fall Arrester कितने तरह के होते हैं और उनका यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, किस तरीके से होता है, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, कंस्ट्रक्शन साइट पे मेनली दो तरह के Fall Arrester यूज होते हैं, जिसमें सबसे पहला है रोप ग्रैब Fall Arrester और सेकंड है रिट्रैक्टेबल Fall Arrester. तो ये दो तरह के Fall Arrester system है, Fall Arrester है जो कि यूज होता है कंस्ट्रक्शन साइट पे जब भी हम हाइट पे काम करते हैं। तो कौन सा Fall Arrester कहाँ पे यूज होगा इसके बारे में जान लेते हैं और इसका सेफ वर्किंग लोड कितना होता है ये भी जानेंगे। सबसे पहले देखते हैं रोप ग्रैब Fall Arrester. तो यहाँ पे फिगर में देख पा रहे हैं ये कुछ इस तरीके का होता है। तो इसका यूज़ होता है आपका वर्टिकल प्लेटफॉर्म पे। जब भी आप किसी वर्टिकल प्लेटफॉर्म पे वर्क कर रहे होते हैं हाइट पे, तो यहाँ पे ये यूज़ करते हैं। वर्टिकल प्लेटफॉर्म पे हम डायरेक्टली फुल बॉडी हार्नेस को एंकर नहीं कर सकते हैं। अगर एंकर करते भी हैं तो काम करने में हमें अनकंफर्टेबल होगा, तो इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं जो कि ईजिली यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये आपका ईजिली ऊपर नीचे आप जा सकते हैं। जब भी ये फॉल करेंगे तो ये आपको अरेस्ट कर लेगा, नहीं आपको रोक लेगा वहीं पे। इसका जो सेफ वर्किंग लोड है ये 140 के जी यानी 140 के जी तक आप इस पर लोड दे सकते हैं। सेकेंड है रिट्रैक्टेबल Fall Arrester. इसका हम यूज़ करते हैं हॉरिजॉन्टल प्लेटफॉर्म पे। तो हॉरिजॉन्टल प्लेटफॉर्म पे जो हमारा लाइफ लाइन होता है उसमें हम direct full body harness anchor कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा हार्नेस का लेनियर्ड होता है उसका लेंथ होता है आपका 1.8 मीटर, तो 1.8 मीटर तक ही आप आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन जब आप रिट्रैक्टेबल Fall Arrester यूज़ करते हैं तो इसका लेंथ आपका होता है सिक्स, सिक्स टू एट मीटर तक, यानी इतने लंबे तक आप इसको खींच के ले जा सकते हैं। तो जब भी आपको कहीं दूर पे काम करना हो, जैसे आप रूफ पे काम कर रहे हैं, तो आपका बीच में लाइफ लाइन है, आप चारों बगल काम कर सकते हैं। तो जब भी आप इसे खींचेंगे, अगर आप कहीं पे फॉल करते हैं तो वहीं पे आपको ये अरेस्ट कर लेता है। इसका जो सेफ वर्किंग लोड है ये आपका है 120 टू 130 के जी। तो ये दो तरह के Fall Arrester हैं जो कि मेनली आपके साइट पे यूज़ किए जाएंगे या कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ किए जाते हैं।